तो हेलो दोस्तो कैसे हो आप लोग मैं उमीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे तो दोस्तो क्या आप भी चाते हो अपने इस्टाग्राम आइडी के पासवर्ट को चेंज करना लेकिन दोस्तों आपको आपके Instagram ID का password क्या है याद नहीं है आप भूल चुके हो तो फिर भी आप चाते हो अपनी Instagram ID के password को change करना बदलना तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए ही है क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्या आप अपने Instagram ID के password को कैसे बदल सकते हो कैसे change कर सकते हो बिल्कुल असान तरीके से step by step सारा प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तों मस आप बने रहो मेरे वीडियो में शुरूप से आन्थे तक और दोस्तों अकर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ओल पे प्रेस कर दो ताके मेरे आने वाले वीडियो का आप मिस्ना कर पाओ तो दोस्तो चलते हैं हमेशा की तरह अपने mobile phone की screen पे बीना आपका time waste किये हुए तो दोस्तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने mobile phone की screen पे आ चुका हूँ और दोस्तो आपको आपके Instagram ID के password को बदलने के लिए change करने के लिए यहाँ पर आपको simple सा दोस्तो अपने Instagram application को open कर लेना है तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपने Instagram application को open कर लिया हूँ और दोस्तो यहाँ पर अपने Instagram application को open करने के बाद तो दोस्तो यहाँ पर आपको simple सा right side में सबसे नीचे की तरफ click कर देना है एक बार तो दोस्तो मैं इस पर click कर देता हूँ और दोस्तो इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको simple सा कुछ इस तरह का interface आएगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको right side में सबसे उपर की तरफ आपको यहाँ पर three line बना हुआ दिख रहा होगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको simple सा यह three line पर click कर देना है तो दोस्तो मैं इस पर click कर देता हूँ और दोस्तो इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको काफी सारे features देखने को मिल जायेंगे सबसे first number पर एक option देखने को मिल जाएगा Account Center का तो दोस्तो आपको यहाँ पर simple जा सबसे first number पर एक dop जैबे Account Center वाले option फीजन पर click करदेना है तो आपको simple सा यहाँ पर आगे personal details वाले option पे click कर देना है तो इस पर मैं click कर देता हूँ और दोस्तों यहाँ पर personal details वाले option पे click करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपके Instagram ID से जुरा हुआ phone number और email ID यहाँ पर आपको दिख जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो phone number और email ID आपको यहाँ पर दिख जाएगा तो दोस्तों अपना email ID देख लेना है जो email ID यहाँ पर है वही email ID आपके mobile phone में login होना चाहिए दोस्तों उसके बाद दोस्तों यहाँ से back आजाना है तो यहाँ से मैं back आजाता हूँ और दोस्तों यहाँ से back आने के बाद आपका जो भी email ID यहाँ पर है दोस्तों वह email ID आपके mobile phone में login होना चाहिए तब ही जाकर के आप अपने Instagram ID के password को बदल सकते हो तो दोस्तों यहाँ पर आपको simple सा password and security वाले option पे click कर देना है तो इस पर मैं click कर देता हूँ और इस पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे first number पे एक option देखने को मिल जागा change password का तो आपको simple सा यहाँ पर यह change password वाले option पे click कर देना है तो इस पर मैं click कर देता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपको password आपका याद है तो यहाँ पर simple सा उपर में fill करके यहाँ पर नया password देन यहाँ पर नीचे में उसी password को लिख करके दोबारा से आप नया password बना सकते हो लेकिन दोस्तो आपको तो password याद नहीं है पुराना वाला तो दोस्तो यहाँ पर आपको simple सा उसके नीचे यह option पे click करते ना एक बार तो दोस्तो मैं यहाँ पर click कर देता हूँ एंड इस पर click करने के बाद यहाँ पर दोस्तो आपके Instagram ID से जुरा हुआ email ID जो भी है सब्सक्राइब वाले application को open कर लेना है तो दोस्तों मैं इसको open कर लेता हूँ एंद दोस्तों यह in को open करने के बार यहां पर णगते हो इंैट ग्राम की तरफ से मुझे एक email आ चुका है तो मैं यहां पर Simpl Eco कर देता हूं maybe do Stephenart करने के बार दोस्तों यहां पर आपको in Clapper मिल जाएगा जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है create a strong password and दोस्तों उसके नीचे देख सकते हो यहाँ पर new password का option है then उसके नीचे देख सकते हो new password again आप जो भी password बनाओगे नया उपर में लिखोगे same same password आपको नीचे भी लिख देना है and दोस्तों नीचे भी लिखने के यह reset password वाले option पे क्लिक करते ही आपके Instagram ID का जो भी password आप बनाओगे and आपका password चेंज हो जाएगा तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपने Instagram ID के password को चेंज नहीं करने वाला हूँ अभी आप कुछ इस तरह से अपने Instagram ID के password को बदल सकते हो आपको याद नहीं है password पुराना वाला फ किसी नहीं टॉपिक के साथ सब तक के लिए बाई बाई टेप केर